गुड मॉर्निंग नाइथ क्लास, उम्मीद है आपने कबीर दास की जो साखियां मैंने आपको कल करवाई थी, आपने उनके कोसना अंसर राइट कर लिये होंगे और उनको रिवाइज भी कर लिया होगा, तो आज जो टॉपिक हम कर रहे हैं वो है कबीर दास के शबद या या ज्यान आ जाता है, तो उसके बाद इनसान के अंदर से जो वहम है, भ्रम है, वो कैसे खतम हो जाते हैं, क्या फर्क पड़ता है, फर्स्ट में बताया है कि परमात्मा कहा निवास करता है, दूसरा है कि जब परमात्मा मिलेगा हमें, परमात्मा कैसे मिलेगा, ज्यान के दवारा मिलेगा ठीक है तो जब हमें ग्यान हो गया तो फिर कैसे हमारी जो मन की स्थिती है उसमें कैसे परिवर्तन हाएगा वो इसमें बताया गया है ठीक है तो इसमें वो कहा रहे हैं मो को कहा ढूंडे बंदे मैं तो तेरे पास में अब बंदे किसको कहा गया है इंसान को मो को मुझे ढूंडे ढूंडना तो इसमें अब प्रमात्मा संबोधित होकर कह रहे हैं एक इंसान को कहते कि मुझे कहां ढूंड रहे हो मैं तो तेरे पास में ही हूँ ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में अब इसमें देवल का मतलब है देवालिय या मंदिर मस्जिद का मतलब आपको पता ही है कि धार्मिक स्थान है मुसलिम लोगों का काबा भी धर्मेक स्थान है मुसलिम लोगों का और कैलाश जो है वो हिंदु धर्म से संबंदित पुवित्र स्थान माना जाता है तो अब कवी इसमें कवी प्रमात्मा संबोधित होकर कह रहा है कवी की रूप में कहता है कि ना तो मैं मंदिर में हूँ ना ही मैं मस्जिद में हूँ ना ही मैं किसी काबे में हूँ और ना ही मेरा निवास किसी कैलाश परवत पर है ना तो कोने क्रिया करम में कोने होता है किसी क्रिया करम करम कांड अडंबर जो हम जूट फरेब से करते हैं उन क्रिया करमों में बगवान का निवास नहीं है नहीं योग बैराग में योग साधना करते थे कई साधू अब भी करते हैं वो कि उल्टे लटक जाना या फिर अपने शरीर को बहुत ज़्यादा कस्ट देते हैं वो लोग जटाओं को वरिक्षों से बांध लेते हैं और सिर के बल खड़े रहते हैं या फिर चारों तरफ आग तपा करके अपने शरीर को उसमें तपाते हैं तो इस कहते हैं ऐसे योग बिहास से मैं प्रापत नहीं होता हूं मैं उसमें नहीं हूं बैराग होता है घर बारते आकर जो लोग वरागी हो जाते हैं घर से निकल जाते हैं मांग कर खाते हैं य कहते कि ना तो मैं किसी करमकांड में हूँ ना ही किसी योग में हूँ ना ही विरागी होने पर मैं प्रापत होता हूँ खोजी होए तो तुर्ते मिली हो खोजी मतलब अगर तुमारे अंदर मुझे पाने की जग्यासा पैदा हो चुकी है तो तुर्ते मैंने तुरंत उसी समय है बहुत जल्दी तो कहते मैं कुछ ही समय में तुम्हें मिल जाओंगा पल भर की तालाश में कहते हैं फिर तो समय बिल्कुल कम लगेगा अगर किसी के मन में भगवान को प्रापत करने की जियासा पैदा हो चुकी है तो वो कहते हैं मैं तो पल भर में ही तुम्हें मिल जाओगा कहे कबीर सुनो भई साधू अब कबीर दास जी क्या कह रहे हैं कहते सुनो भई साधू कहते साधू साधू गोन होता है साधू से साधू शब्द बना है साधू होता है जिसने अपने मन को साध लिया है जिसने अपने मन को वश में कर लिया है तो कहते हैं मैं तो कहा हूँ सब स्वासों की स्वास में स्वास क्या होते हैं सांस तो अब सांस तो सभी इंसान भी लेते हैं पेड़ पोधे भी लेते हैं पशुपक्षी सभी जीव लेते हैं तो कहते हैं इंसान सोच रहा है कि किसी मंदिर, मस्जिद, किसी इमारत में भगवान शिपा बैठा है, या परवतों में, या जोग अभिहास में, करम कांडों में है, लेकिन मैं तो हर एक इंसान पशुपक्षी हर एक जीर में हूँ, मुझे बाहर डूढने की कोशिश मत करो, ठीक है, उसके बाद है सेकिंड संतो भाई आई ग्यान की आंधीरे, अब संतों को संत कोन होते हैं, संत भी जो है एक धार्मिक वर्ड है, जो धार्मिक लोग होते हैं, उनके साथ जुड़ा हुआ है ये, जिनोंने अपने मन में, जिनके पास सत्य है, जिनके मन में सच्चा ही है, उनको संत कहा जाता है, तो प्रकाश विद्या रूपी प्रकाश आ चुका है अंधेरा मिट चुका है अग्यान का अब हवा आती है तो परस्तिती वैसी की वैसी रहती है उसमें जादा कोई फेर बदल नहीं होते लेकिन जब आंधी आती है तो हमें पता है कि एक जगह से वस्तुमें उड़ कर दूसरी में भी जगह पर पहुंच सकती है बड़े-बड़े पेड उकर सकती है बहुत ज़्यादा प्रेले आजाती है परिस्तितियां चेंज हो जाती है एकदम से तो इसी प्रकार कहते हैं ज्ञान का अब हवा माया रहना बांधी भ्रम क्या होता है वहम कहते मेरे मन में जितने भी वहम थे कि प्रमात्मा यहां है वहां है ऐसे मिलता है करम कांड से अडंबर से मिलता है वो सब कुछ खतम हो चुका है कहते अब जो भ्रम के जो परदे थे वो सारे तूट चुके है टाटी का मतलब होता है परदे ठीक है तो कहते हैं वो सारे परदे उड़ चुके हैं और माया में भी मैं नहीं बंधा रहा माया क्या होती है लोब लालच तो उन सभी चीजों से मैं छूट चुका हूँ हित चित की द्वै थूनी गिरानी मोह बलींडा तूटा अब कहते हैं जो हित होता है किसी इंसा सभी मेरे मुझे लग रहा था कि ये सब्सीजों मेरे अनुकूल है वो सभी मेरे मन में जो द्वैश की और दूसरे भावनाई थी वो सारी खतम हो चुकी है और कहते जो मोह का पिलर था वो भी क्या है टूट चुका है जो चपपर बलेंडा चपपर को भी बोल देते हैं जो लकडियों से बाहांस से बनाया जाता है तो कहते है वो क्या है वो भरम का जो काई जमी होई थी सारी वो सब कुछ खतम हो चुका है मेरे मन से सारे वेहम भरम दूर हो चुके हैं तरिष्ना चान पर घर उपर को बुद्ध का भांडा फूटा कहते जो त्रिशना जो थी उसकी चान चान वोई छपर होता है उसको चान भी भोल देती है पंजाबी में तो कहते वो जो था उपर से वो घर बना हुआ था जो चान का त्रिशना का वो मेरे उपर से उतर चुका है मतलब मुझे ग्यान हो चुका है कि इन चीज़ों में तृष्णा में लोब में लालच में मोह में कुछ नहीं रखा कुबुद्ध का भांडा फूटा कहते है कुबुद्ध होती है बुरी बुद्धी सु बुद्ध मैंने अच्छी बुद्धी होती है को बुद्ध बुरी बुद्धी बांडा मैंने बरतन फूटा मैंने टूट जाना कहते जो बुराई का जो मेरे मन में निवास था मेरी बुद्धी में बुराई बुरी थी चीजें वो सब क्या है जैसे बरतन फूट जाते हैं न मिट्टी के कहते ऐसे मेरी जो बुरी बुद्धी थी उसका बरतन तूट चुका है जोग जुकत कर संतो बांध निर्चू चुवेना पानी अब कहते जो जोग और ऐसी जुकतियां करकर के योग यही वाला जोग है ठीक है कहते जो संतों ने उसको बांध लिया है ठीक है जो संत लोग होते हैं वो जैसे अलग-अलग जुकतियां करके अपने मन को बांध लेते हैं और उस में से फिर क्या है निर्चू चूवे ना पानी कहते हैं जैसे कि किसी पक्के बरतन में से पानी नहीं निकलता ऐसे ही हमने ग्यान को क्या है बांध लिया है कूड कपट काया का निक्सिया हर की गत जब जानी कहते हैं मेरे मन से कूड का मतलब बुराई का कपट मैंने छल का काया का निक्सिया कहते हैं वो कूड कपट जो था मेरे काया मैंने उता है शरीर में से सारा कुछ निक्सिया मैंने निकल गया है कहते हैं जब मैंने परमातमा की दशा उसको मैंने पालिया उसको प्रापत करने की मुझे विदी आ गई तो जो सारा कूड कपट था मेरे शरीर में से निकल गया आंधी पीछे जो जल बूठा प्रेम हर जन भी ना कहतें आंधी आने के बाद हमें पता है कि क्या होता है जुरूर बारिश आती है तो कहतें आंधेरी आने के बाद जो जल आया उसने क्या किया वो सारा कूड कपट जो मेरे मन में बुराईयां द्वैश बुरी भावनाएं थी सारी बहा कर वो ले गई और मैं क्या हुआ प्रमात्मा के प्रेम में भीग गया कहे कभीर भान के प्रगटे उदित भयातम खीना कहते इस प्रकार कभीर दास जी कह रहे हैं कहते कि जैसे सूरज आता है तो रोशनी फैल जाती है चारो तरफ इसी प्रकार ग्यान का प्रकाश मेरे हिर्दय में इस प्रकार आया कि मेरी सारी बुराईयां सब कुछ समापत हो गया और फिर क्या हुआ सारा अंधेरा दूर हो गया जैसे सूर्य आने पर रोशनी फैल जाती है ऐसे ही प्रमात्मा का ग्यान जब हमें हो जाता है तो सारे अंधेरे अग्यान के खतम हो जाती है और ग्यान की रोशनी आ जाती है हिर्दय में तो इसके question answer में आपको send कर दूँगी, आपने उनको write करना है और साथ-साथ revision भी करनी है, क्योंकि अब आपने एक बार जब read किये होते हैं chapter तो आपको जल्दी से learn हो जाते हैं, इसलिए आपने साथ-साथ revision जरूर करनी है इनकी, ठीक है? Okay students, have a nice day.